प्रवाइब लेकर देखते हैं कलेक्टिव लवल पर आप दोनों की आज की एनर्जीज कैसे रहने वाली हैं तो शुरू करते हैं गाईज लेकर प्रभू का नाम हरहर महादेव जैहो शिवशक्ति जैहो रादे कृष्ण हमेशा की तरह मेरे व्यूवर्स की एनर्जी मेरे राइट साइड में और आपके परसन की एनर्जी मेरे लेफ्ट साइड में होगी जै है मेरे बाई ये है गाईज आपकी एनरजी और ये है आपके पर्सन की एनरजी तो शुरू करते हैं आपकी एनरजी से देखते हैं क्या निकल कर आता है तो गाईज यहाँ पर जो एनरजी है इसके एकॉर्डिंग दिन की शुरुवात में आपको ऐसे थौट सा सकते हैं कि आप emotionally किसी पर्सन से विड्रॉ कर रहे हैं ठीक है या आपको जिस जगह पे आप हैं अभी उस जगह से आपको थोड़ा आगे बढ़ने का मन करेगा कि चलो ठीक है थोड़ा आगे बढ़ते हैं थोड़ा कुछ काम करते हैं बिजी होते हैं दिखा जाएगा जो होगा लेट गो वाली एनरजी है उसके बाद हमारे पास है बहुत सारा emotions because we have got night of chalices with eight of swords कहीं न कहीं किसी situation में आप बंधन फील करेंगे आपको ऐसा लगेगा कि मेरी life में ये बोज ये burden मेरे उपर जो ये इतना बड़ा pressure है ये कब खतम होगा मेरी जिन्दगी में कब freedom आईगी मेरी जिन्दगी में कब मैं अपने हिसाब से अपनी life को बिताऊंगी या बिताऊंगा इस तरह की vibration है कुछ cycles आपकी भी life की end होने वाली है because 99 portal सिर्फ आपके person के लिए नहीं है आपके लिए भी है तो यहाँ पर आपकी life में भी कुछ cycles यहाँ पर clear होते नजर आ रही है कुछ clarity आपको life में मिलते हुए नजर आ रही है कोई नो कोई बोज आपके उपर बहुत time से है जिसको लेकर आज के दिन आप बहुत ज़ादा कहते हैं आप बिलकुल अकेला रहना सोचना overthinking करना बार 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 या तो love life में कोई चीज़ें आगे नहीं बढ़ रही है या family का बहुत pressure है या आप किसी toxic relationship में है जहां पर आपके उपर बहुत burden है या घरवाले बहुत pressure दे रहे हैं कुछ इस तरह की energy किसी भी तरह का burden आपके उपर आज के दिन में दिख रहा है कुछ लोग आज के दिन में कहीं travel करते हुए नजर आ रहे हैं especially किसी जील, pond, जहरना कुछ इस तरह की energy है या किसी spiritual place पर क्योंकि यहाँ पर energy है तुलसी और people की energy है तो पता नहीं क्यों यहाँ पर ऐसा spiritual सी vibes है तो इस तरह की कोई energy यहाँ पर नजर आ रही है over and all आज की energy थोड़ी fluctuating है आपके लिए तो balance में रहिए bottom of the deck है king of pentacles तो आज के दिन कुछ लोगों को कहीं न कहीं से धन की प्रापती हो सकती है या आपके office से या आपके career field से कोई good news आपको मिल सकती है देखते हैं आपके person के हाल चाल आज के दिन में कैसे रहेंगे देख रहे हैं, spy कर रहे हैं, नजर रख रहे हैं, बट सामने नहीं आ रहे हैं, अपने reality में नहीं आ रहे हैं जो इनके दिल में है, वो सारी चीज़ें आपको express नहीं कर रहे हैं message की energy है जैसे मैंने कहा छुप छुप के देख रहे हैं spy कर रहे हैं तो जैसे ही इनको लगेगा कि बात करनी चाहिए तो ये भागते हुए आपके तरफ आ रहे हैं तो बहुत सारे viewers को आज के दिन में messages receive होंगे even जिसको अभी तक messages नहीं receive होंगे उन्हें भी आज के दिन messages receive हो सकते हैं क्योंकि ये चुप चुप के देख रहे हैं spy कर रहे हैं और इनको अंदर से किसी बात की tension हो रही है आप में से बहुत सारे viewers के person इस energy में है कि मुझे बात भी करनी है मुझे इस रिष्टे में कुछ proper stand भी लेना है और यहाँ 77 की vibration है ace of chalices तो आज के दिन emotions इनके बहुत high होंगे तो 99 portal का positive effect यहाँ पर आज के दिन आपके person की energy में नजर आ रहा है इनकी wish है और यह अपनी wishes को पूरा करने के लिए हर मुमकिन प्रयास करते हुए नजर आ रहे है अगर आप मेंसे कुछ लोगों के person army में है, police में है, किसी वर्दी वाली job में है जैसे lawyer हो गए, advocate हो गए, मतलब दोनों एकी होते है judge हो गए, doctor हो गए किसी वर्दी वाली, uniform वाली कोई job है उनका message आज के दिन बहुत ज़ादा लोगों को receive हो सकता है then we have 10 of pentacles आज की energy इनकी बड़ी ज़ादा high है इनकी energy में ऐसा नजर आ रहा है और bottom से भी देखे celebration है तो अगर आपका birthday है या इनका birthday है या इनकी family में किसी का birthday है बड़ा खुश नजर आ रहे है happy energy है, emotional energy है loving energy है छुप छुप के spy करना, आपके लिए stand लेना इस रिष्टे के लिए कोई proper decision लेना इस तरह की energy है तो आपकी energy थोड़ी fluctuating है बड़ इनकी energy बहुत ज़ादा positive है इसके बाद मिलते हैं बड़े reading में और देखते हैं कि इतनी ही positive energy फिर से निकल कर आती है तो वो 100% confirmation होगा कि हाँ collectively ये energy चल रही है ये vibes बहुत positive है क्योंकि एक भी card आज इनकी दरफ negative नहीं है और आपके लिए बड़ा अच्छा हो सकता है अगर इनकी ये vibes हैं तो सो मिलते हैं तिल देन ठेक्या गाईस बाबाई